बल्कि टीम की परफॉर्मेंस ही डुबो दी। कैप्टन बेचारा क्या करे फिर, है ना, समझा? बल्कि आप समझ गए होंगे मैं क्या कहना चाहता हूँ। हेलो जी, नमस्ते, अस्सलाम वालेकुम और सत श्री अकाल। तो दोस्तों बात करते हैं जी आज की वीडियो की। भाई वीडियो इस प्रकार से कि आपका भाई आज ट्राई करने जा रहा जी भाई singara Fish pakoda. तो चलिए स्टार्ट करते हैं जी बनाना, और प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं जी बनाना। भाई बनाना तो मैंने कल है, इस टाइम पर रात के बज रहे हैं जी दस, ठीक है जी। तो बताना चाहता हूँ दोस्तों ये है जी सिंगारा मछली, भाई जिसे अंग्रेजी में शायद कैटफिश बोलते हैं। तो ये करीब डेढ़ किलो लेकर आया हूँ मैं, ठीक है। तो अब इसको पहले हमने सबसे पहले मैरिनेट करना है। दोस्तों भाई सबसे पहले डालेंगे जी एक और दो, दो चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, वन फोर्थ भाई हल्दी, वन फोर्थ भाई जिंजर पाउडर यानी कि अदरक का पाउडर, एक और डेढ़, डेढ़ चम्मच धनिया पाउडर, रेडीमेड तंदूरी मसाला करीब डेढ़ चम्मच, वन फोर्थ भाई गार्लिक पाउडर यानी कि लहसुन का पाउडर, एक चम्मच ब्लैक पेपर पाउडर यानी काली मिर्च का पाउडर, नमक भाई स्वाद अनुसार, और लास्ट में भाई दो नींबू का रस। तो जी मिलाओ उनको अच्छी तरह से। तो दोस्तों भाई मैरिनेशन मैंने कर दी। अब करना क्या है जी, अब इसको हम रात भर फ्रिज में रख देंगे और कल दोपहर को उसको बनाएंगे। तो अभी के लिए आप सभी को भाई गुड नाइट। तो दोस्तों भाई गुड आफ्टरनून। भाई मैंने फ्रिज से ये फिश निकाल ली है जी, करीब आधा घंटा हो गया है। तो अभी आधा घंटा इसको हम अभी और बाहर रखेंगे और तब तक तैयारी करेंगे जी हम चटनी की। उसके लिए मैंने लिया धनिया, नींबू, हरी मिर्च, ठीक है जी, यह है जी लहसुन, यह है जी अदरक, और यह है टमाटर एक, जिसमें से मैंने बीज वगैरह सब निकाल दिए हुए हैं। तो इसकी बनाएंगे जी हम चटनी ग्राइंडर में। अब डालेंगे जी नींबू का रस, भाई पूरा एक नींबू का रस, और थोड़ा सा पानी, और भाई नमक भी डालेंगे साथ में स्वाद अनुसार। तो कर लो जी ग्राइंड। तो लो जी, ओ हो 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 भाई ज़बरदस्त चटनी तैयार हो गई जी। तो चलो करते हैं नेक्स्ट कार्रवाई स्टार्ट। तो दोस्तों भाई नेक्स्ट कार्रवाई इस प्रकार से है जी, मैंने बेसन लिया हुआ है करीब डेढ़ सौ ग्राम। तो इसमें ऐड करेंगे जी हम एक, दो और तीन, तीन table spoon, full table spoon भाई चावल का आटा यानी कि राइस का आटा, भाई आधा चम्मच बेकिंग पाउडर। नमक ध्यान से मिलाइएगा क्योंकि हमने मैरिनेशन में भी नमक मिलाया हुआ है, ठीक है। जीरा पाउडर करीब एक चम्मच, अजवाइन करीब एक चम्मच, गरम मसाला करीब एक चम्मच, कश्मीरी लाल मिर्च एक चम्मच, हल्दी चुटकी भर, भाई धनिया, हरा धनिया। भाई पानी धीरे धीरे मिलाइए, ठीक है ना, ताकि जो बैटर है वो सही बने, ना ज़्यादा पतला ना ज़्यादा मोटा। तो दोस्तों भाई बैटर मैंने बना दिया जी, ठीक है जी। तो अगर आपको लगे कि बैटर पतला हो रहा है तो आप बेसन और ऐड कर सकते हो, तभी पानी आप धीरे धीरे मिलाना। तो चलो करते हैं जी अब नेक्स्ट कार्रवाई। तो दोस्तों भाई चलो जी तैयारी करते हैं जी अब फ्राई करने की। तेल मैंने लगा दिया है जी कढ़ाई में, जो अभी गर्म हो रहा है। तो दोस्तों भाई तेल काफ़ी गर्म हो गया जी। अब क्या करते हैं जी, जो मछली है जी ये इसमें डुबोते हैं प्यार प्यार से, ठीक है जी, ऐसे करके ऐसे करके, ठीक है जी। और इसको उठाकर यूं पटको जी, ठीक है जी। तो दोस्तों मैंने पकौड़े डाल दिए। अब करीब फुल फ्लेम पे इसको करीब आप एक मिनट तक ना एक साइड पकाइए और एक मिनट तक दूसरी साइड पे। अब हम चेक करेंगे भाई पक्का इस साइड या नहीं। तो भैया पक गया, देखो थोड़ा ब्राउनिश हो गया। इसी तरह हम सबको पलटी मारेंगे, ठीक है। तो ऐसे ही हम सबको पलटी मारेंगे और दूसरी साइड से भी एक मिनट हाई फ्लेम पे पकाएंगे। तो दोनों साइड से ये हल्के फुल्के ब्राउन हो गए हैं जी, ठीक है जी। अब हम गैस का फ्लेम मीडियम कर देंगे और इसे हम चार से पाँच मिनट तक भाई फ्राई करेंगे। तो दोस्तों चार पाँच मिनट हो गए जी इसको एक साइड पकते हुए, ठीक है। अब पलटी मारेंगे जिसको हम दूसरी साइड पे, ठीक है। और ऐसे ही अपने इस साइड भी इसको चार से पाँच मिनट भाई पकाना है जी मीडियम फ्लेम पे। तो दोस्तों अपना पहला लॉट फ्राई हो गया जी, तो इसे अब निकाल लेते हैं जी। तो लो दोस्तों भाई अपने पकौड़े बनके तैयार है जी। चलो करते हैं जी अब टेस्ट। तो लो दोस्तों भाई बनके तैयार हो गया जी अपना भाई singara fish pakoda. भाई देखो यार, मैं बताओ, ये देखो, ये दिख रहे हो आप, ये मैंने कैसा सजाया हुआ है, टमाटर से प्याज से। भाई थोड़ा दिखावा भी तो करना पड़ता है ना यार। <laughs> तो भाई देखो ये है जी अपने पकौड़े, ठीक है जी। भाई देखो लग कैसा रहा है, हाँ बताओ, देखो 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 ये किधर गया, ये देखो ये दिख कैसा रहा है, है सही नहीं, ठीक है जी। और भाई साथ में क्या लिया है जी, भाई साथ में लिया है जी ये है जी चटनी जो दिखाई मैंने आपको, हाँ ये है जी आमचूर, ठीक है जी। और ये है जी चाट मसाला। तो भाई सबसे पहले क्या किया जाए, तो सबसे पहले इज्जत से ये छुटकू सा पीस यहाँ पर लाया जाए। अब देखो जी तमाशा, ये देख रहे हो आप, ये देखो भाई ये है अंदर कैप्टन बैठा हुआ, बड़ा ही ज़बरदस्त, देखो क्या चमकीला है यार, हाँ इतना जूसी दिख रहा है, दिखने में जूसी लग रहा है ये, हाँ देखो, ठीक है। और बेसन भी ठीक ही है भाई, देखो यार, हाँ पहले मैं आपको थोड़ा मुआयना कराऊंगा ना अंदर का, भाई देखो यार प्रॉपरली, हाँ ये देखो, आए देखा, देख रहे हो क्या क्लास चीज़ है यार। अब मैं कोई चंगा जा पीस उठाकर ना यहाँ पर लेके आता हूँ, कौन सा, कोई बड्डा जिया पीस, ओ किधर गया बड्डा पीस, ओए इधर आ, ये रहा जी बड्डा पीस। भाई देखो यार किधर है, ये देखो, है सही नहीं है, है ना सही। तो भाई अब क्या किया जाए, इसको पहले हम एवें टेस्ट कर लेंगे बिना कुछ लगा लगू के। <laughs> आओ भाई, हम्म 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 कांटे बड़े कम रहते हैं, और जो रहते हैं वो मोटे मोटे रहते हैं। <laughs> भाई थोड़ा और खाना पड़ेगा एवें, मतलब कि बिना कुछ लगा लुकू के। देखते हैं क्या स्वाद आने वाला है। और मतलब कुछ बातें भी सुननी होती ना कि टेस्ट क्या बोल रहा है।
हम्म स्टोरी इस प्रकार से है। देखो, जो ये मछली है, ठीक है, सिंगारा, भाई सिंगारा सिंगाड़ा जो भी बोलना बोल लो भाई, ये कैप्टन है और कैप्टन जो है ना अपना परफॉर्मेंस हंड्रेड परसेंट दे रहा है, हंड्रेड परसेंट। लेकिन जो ये प्लेयर है ना, ये साथ में लगे हुए हैं, ठीक है, ये वाले बारों बार यार, इन्होंने ना बल्कि टीम की परफॉर्मेंस ही डुबो दी। कैप्टन बेचारा क्या करे फिर, है ना, समझा? बल्कि आप समझ गए होंगे मैं क्या कहना चाहता हूँ। भाई मैं ये कहना चाहता हूँ, आओ भाई खा खा के बात करते हैं। मैं ये कहना चाहता हूँ, बेसन के लेप से मुझे मज़ा नहीं आया। मज़ा क्यों नहीं आ रहा मैं समझ नहीं पा रहा। मुझे ऐसा लगता है जो हमने मैरिनेशन कल की थी रात को, अगर डायरेक्टली मैंने उसी को फ्राई किया होता ना, फिर तो ये गजब बन जाता, गजब। लेकिन बेसन लगा के, लेप लगा के यार स्वाद ना आया मेरे को यार, मुझे स्वाद नहीं आया। बल्कि टेस्ट ही है, मैं ये नहीं कहूँगा टेस्ट नहीं है, लेकिन मुझे स्वाद नहीं आया, ठीक है। ये लेप लूप ना बेसन के ना, ये जचते नहीं कि ये ब्रेड पकौड़ों में, प्याज पकौड़ों के ऊपर यार, ये मछलियों पे मुझे लगता है नहीं जचते यार खास, ठीक है, झूठ नहीं बोलना। हाँ, तो सबसे पहले सबसे पहले मैं इस पर चाट मसाला छिड़कूंगा, ठीक है जी। Let us सी कि क्या ये फॉर्मूला काम करेगा इस बेसन के ऊपर या नो करेगा। थोड़ा और चखना पड़ेगा भाई, समझ नहीं आ रहा कुछ। हम्म काम कर गया भाई, काम कर गया। मतलब कि अगर आप पकौड़ा बनाओगे, जैसे हम स्प्रिंग रोल पे नहीं छिड़कते चाट मसाला बाद में, भाई ऐसे छिड़कना स्वाद आएगा। अब मुझे मालूम पड़ा कि बेसन पहले फ्लॉप क्यों हो रहा था, अब हिट कैसे हो गया। <laughs> हम्म, भाई चाट मसाला कामयाब, सुपर कामयाब। हम्म, अब ये आमचूर है जी, आमचूर, ठीक है जी। अब देखते हैं कि इससे क्या मुद्दा आने वाला है। हम्म हम्म, हम्म, बहुत अच्छा टेस्ट आ रहा है, अच्छा टेस्ट आया, लेट आया <laughs> देर से आए बट दुरुस्त आए, बट टेस्ट आया। अमचूर भी अच्छा परफॉर्म कर रही है भाई। अब मेरे कहने का मतलब ये है कि जब भी आप ये पकोड़े बनाओगे ना, ये अमचूर और ये चाट मसाला पक्का छिड़कना ऊपर से, एंजॉय करोगे, स्वाद आएगा, स्वाद, सच में कह रहा हूँ। खाली खाओगे अन्नी स्वाद। तो भाई अब क्या किया जाए भाई, अब एक और पीस उठाकर यहाँ पर लाया जाए। चटनी को मैं अभी ट्राई नहीं करूँगा भाई, चटनी से मुझे बड़ी उम्मीद है। मैं अब ट्राई करूँगा जी इसको अपने भाई नींबू के साथ। आ भाई तू हट जा साइड में, नींबू के साथ अलॉन्ग विद टमाटर, अलॉन्ग विद प्याज, ऊपर छिड़कूंगा भाई नींबू। हाँ आ भाई बीच पिछड़ जा, आ भाई गिरना नहीं <laughs> गिरना नहीं। हम्म हम्म स्वाद है भाई, स्वाद है, लेकिन प्याज जो है ना वो गिर गया भाई, प्याज जो है ना वो गिर गया था। अब हम चेक करेंगे प्रॉपरली प्याज के साथ। निकाल गया प्याज, ये गया प्याज, ये गया नींबू। अब देखो क्या माजरा। हम्म हम्म स्वाद भाई, स्वाद है। हम्म वाकई में यार मज़ा आ गया। तो भाई अब जो मेन मुद्दा है वो है जी अपनी बनाई चटनी के साथ। मुझे बड़ी उम्मीद है इससे, बड़ी उम्मीद, मतलब कहते हैं ना उम्मीद, वो उम्मीद है मेरे को इससे। आ भाई यार सिंगारा मछली है बड़ी क्लास है, देखो यार, हाँ क्या लगती है ना जैसे परते देखो आप, हाँ परते देखेंगे बाद में, पहले देखो चटनी। आ भाई इसे खाते हैं लगा लगा के, भाई स्वाद आएगा ना, आएगा। <laughs> भाई वंस मोर। हाँ भाई जाबरांजा, जाबरांजा टू एक्स, समझ जाओ भाई। चटनी ने तो दशा ही चेंज कर दी इस पकोड़े की। जहां मुझे बेसन के लेप ने पूरा डिसअपॉइंट किया था, उस चटनी ने तो सारी कमियां पूरी कर दी यार। क्या फ्लेवर है, क्या टेस्ट आया, क्या मजा आया खाने का यार, सच में। I am over excited, मतलब कि समझ आओ ना आप। <laughs> मैं ओवर एक्साइटेड हूं उस टाइम पे। भाई साहब स्वाद, भाई स्वाद है, चटनी के साथ तो स्वाद है। हम्म, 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 हम्म। तो दोस्तों भाई ये थे आपके भाई का बनाया हुआ भाई singara fish pakoda. आप ये ज़रूर ट्राई करना, मुझे बताना कैसा लगा। ये चटनी ज़रूर ट्राई करना, हाँ? तो अभी तक के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.